जबलपुर संभाग के स्वास्थ्य विभाग ने अवैध पैथोलॉजी एवं अवैध कनेक्शन सेंटरों के खिलाफ जाँच अभियान प्रारंभ किया है। बासठ कलेक्शन सेंटरों के एसएफआरआईडी बंद कर दी गई है। कई सेंटरों पर फर्जी तरीके से आरटीपीसीआर की जाँच की जा रही थी, सबके खिलाफ जाँच की जा रही है। कोरोना काल में पैसा कमाने के लिए स्वास्थ्य सेवाओं के साथ किस तरह खिलवाड़ किया गया और अभी भी किया जा रहा है, इस बात के प्रमाण लगातार मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा शुरू किए गए अभियान में पता चला है कि शहर में कई स्थानों पर आरटीपीसीआर की फर्जी जांच कर दो घंटे में रिपोर्ट थमाई जा रही है। अधिकारियों ने पहले चरण में ऐसे बासठ कलेक्शन सेंटरों की एसएफआरआईडी तत्काल बंद कर दी है।
हम लोगों ने गाइडलाइन निर्धारित की है कलेक्शन सेंटर्स की, क्योंकि जबलपुर में ये शिकायतें लगातार मिल रही थी कि विभिन्न कलेक्शन सेंटर्स जो किसी पैथोलॉजी से संबंधित भी नहीं हैं, लेकिन उन्होंने अपने सामने बड़ी बड़ी जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के लेबोरेटरी हैं उनके बोर्ड लगाए हुए थे। जैसे एसआरएल का कलेक्शन सेंटर है या लाल लैब का कलेक्शन सेंटर है। जब हम लोगों ने तहकीकात की कुछ सेंटर्स की और इन बड़ी लैब से जब हम लोगों ने संपर्क किया तो ये पाया गया कि इन्होंने इन्हें अथराइज़ नहीं किया है। तब ये बात संज्ञान में आई कि ऐसे कितने सेंटर्स चल रहे हैं। जबलपुर की एक बहुत बड़ी पैथोलॉजी लैब के अड़तीस सेंटर पाए गए कि अड़तीस सेंटर्स हैं जो कलेक्शन का काम कर रहे हैं। और जब उनसे जानकारी मांगी गई कि आपके कितने कलेक्शन सेंटर जबलपुर में हैं, तो उनसे जानकारी मिली चार कलेक्शन सेंटर।
अधिकारियों का कहना है कि कलेक्शन सेंटरों पर क्या व्यवस्थाएँ होना चाहिए, उसके लिए निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अब दवा दुकानों पर फर्जी तरीके से सैंपल कलेक्ट नहीं किए जाएँगे। ट्रेंड स्टाफ ही सैंपल कलेक्ट कर पाएगा।
अभी सीएमओ ऑफिस से एक टीम हमारे पास आ रही है और हम लोग हर जिला स्तर पे, कम से कम मेरे संभाग में जो आठ ज़िले हैं उन जिला स्तर पर हम वो मापदंड भेज रहे हैं कि ये चीज़ें आपको चेक करनी है कि कलेक्शन सेंटर्स में क्या सुविधाएँ होनी चाहिए और किस सीमा तक वो कार्य कर सकते हैं। टेक्नीशियंस क्या कर रहे हैं, कलेक्शन सेंटर खोलकर वहाँ मशीनें रख के वहीं से टेस्टिंग कर रहे हैं और उन बड़ी लैबों के नाम से रिपोर्ट भी दे रहे हैं। इसलिए कल हम लोगों ने जितनी भी आरटीपीसीआर सैंपल की लैब थी, मैंने आदेशित किया था सीएमएचओ को कि सबके एसआरएफ आईडी ब्लॉक कर दिए जाएँ। तो हम लोगों ने कल सभी के एसएफआर आईडी ब्लॉक कर दिए थे।
जिन दवा दुकानों पर नाम लैब के पोस्टर लगाकर कलेक्शन किया जा रहा है, उनकी भी जाँच शुरू कर दी गई है।
हम जो S F R I D issue कर रहे हैं वो केवल, जैसे मान लीजिए एस आर एल लैब है तो एस आर एल लैब के लिए सिर्फ एक S F R I D issue होगी, जिससे कि सिर्फ वहीं पर जाकर सैंपलिंग होके उसकी एंट्री हो सकेगी। किसी भी कलेक्शन सेंटर में ना सैंपल लिए जा सकेंगे और ना ही उसकी कोई एंट्री संभव हो पाएगी।
बहरहाल देर से जाके स्वास्थ्य विभाग ने मुहिम शुरू की है। कई दागदार चेहरों के बेनकाब होने की उम्मीद है। वहीं सरकारी स्तर पर आरटीपीसीआर की जाँच आसानी से हो सके, इसके इंतजाम कराए जाना भी जरूरी है।